अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Raheel है और मैं आपको अपने चैनल Design Porium में खुशामदीद कहता हूँ। इस उम्मीद के साथ कि आप भी खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हमारी CorelDRAW की थर्टीन क्लास है। इस क्लास के अंदर मैं आपको बताऊंगा आप Common Shapes को किस तरह यूज़ कर सकते हो और उनसे अपने design को इम्प्रूव कर सकते हो। तो बगैर वक्त ज़ाया किए आए स्टार्ट करते हैं। तो बढ़ते हैं अपनी आज की क्लास की जानिब। लास्ट क्लास के अंदर हमने पॉलीगॉन टूल के अंदर स्पाइरल टूल तक पढ़ा था। इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि स्पाइरल टूल किस तरह काम करता है। आज हम इसके नेक्स्ट जो पार्ट है वो है common shape. Common shape basically आपको कुछ ऐसी shapes मिल जाती हैं जो आपको मैनुअली डेवलप नहीं करनी पड़ती, आपको CorelDRAW के अंदर इसके प्रीसेट्स बने बनाए मिल जाते हैं। तो उसके अंदर आपको मुख्तलिफ shapes कौन सी मिलती हैं वो आज आपको मैं दिखाता हूँ कि वो क्या क्या चीज़ें हैं और आप उनको किस तरह इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे ही मैंने यहाँ पे Common Shapes को सिलेक्ट किया तो ऊपर आपके सामने ये प्रॉपर्टीज़ बार के अंदर Common Shapes की प्रॉपर्टीज़ आ गई। बाकी सारी चीज़ें रिमेनिंग सेम रहेंगी, लेकिन यहाँ पर जो एक पॉइंट है वो ये है जहां पर आपका बबल बना होगा या यहाँ पर कोई भी बेसिक शेप बनी होगी, ये आपकी मेन Common Shapes की विंडो है। इसके अंदर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इसके अंदर आपको पांच मुख्तलिफ किस्म की shapes मिल जाएंगी। Basic shapes, arrow shapes, flow chart shapes, banner shapes and call out shapes. और इनके अंदर फर्दर आपको मुख्तलिफ shapes मिल जाएंगी। इन पांचों shapes के अंदर से मैं एक एक को पिक कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ ये किस तरह काम कर सकते हैं। मैं यहाँ से एक ये शेप ले रहा हूँ, ठीक है। इसी की तरह मैं यहाँ से एक दूसरी सिलेक्ट करूँगा और मैं यहाँ पर एक एरो ले रहा हूँ। इसे एरो लेने के लिए मैं इसे दोबारा सेलेक्ट करके मुझे दोबारा सिलेक्शन लेनी पड़ेगी। यहाँ पर मैंने ये एक एरो ले लिया। इसके बाद मैं दोबारा कॉमन शेप को सिलेक्ट किया। अब मैं फ्लो चार्ट के अंदर से जाकर ये एक चार्ट ले रहा हूँ। इसी तरह मैंने फिर कॉमन शेप को सिलेक्ट किया और मैंने यहाँ से आगे बैनर शेप के अंदर एक ये बैनर ले लिया, ठीक है। और फिर मैंने कॉमन शेप को सिलेक्ट किया और फिर मैंने यहाँ से कॉल आउट shapes के अंदर यहाँ पर एक पॉपअप नोटिफिकेशन मैसेज का ले लिया, ठीक है। ये मेरे पास पांच shapes आ गई। अच्छा, अब जैसे ही मैं इन shapes पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको कुछ shapes के अंदर मुख्तलिफ पॉइंट्स मिलेंगे। पॉइंट्स क्या होंगे, मतलब डॉट से आपको एंकर पॉइंट्स मिल जाते हैं जिससे आप इन shapes को बदल सकते हो। मैं यहाँ पे ये देखें, मैंने एक शेप ली, इसमें अंदर ये इग्नोर करने का या नो का साइन है कि आप कोई चीज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इसे अगर मैं रेड कलर दे दूँ तो आपने ये साइन काफ़ी जगह पे देखा होगा कि अगर सिगरेट पीना मना है तो सिगरेट की तस्वीर दिखा के उसके ऊपर इस तरह का एक सिंबल लगाया जाता है। एरो के लिए ये डाउन एरो है कि कोई नीचे की तरफ चीज़ दिखानी हो। यहाँ पर एक ग्राफ है, इसके अंदर आप टेबल में मुख्तलिफ चीज़ें दिखा सकते हो। यहाँ पर एक बैनर है, अगर आप कोई प्रोडक्ट डिस्प्ले दे रहे हो तो इसके अंदर आप सेटिंग कर सकते हो। और यहाँ पे ये मैसेज है जो कि आप रूटीन में मोबाइल के अंदर भी देखते हो, ठीक है। तो ये वो चीज़ें जो अब आप design बना रहे होते हो तो आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है, आपको मैनुअली डेवलप नहीं करना पड़ता है इन्हें। तो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, जैसे इसमें मैं क्लिक करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर एक छोटा सा रेड डॉट आ गया। बेसिकली ये एक पॉइंट है जिसके जरिए आप इसकी थिकनेस को और इसके स्टाइल को थोड़ा सा चेंज कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि इन shapes के अंदर आपको पॉइंट्स मिले, किसी के अंदर आपको एक पॉइंट मिलता है, किसी के अंदर दो भी मिलते हैं। जैसे कि इस एरो के अंदर एक मिल रहा है, इसके अंदर आपको कोई भी नहीं मिलेगा। मतलब जब आपने इसे यहाँ पर प्लेस करना है तो आपने उसी वक्त इसकी सेटिंग या उसकी शेप को इस तरह यहाँ पे design करना है कि आपको दोबारा उसमें चेंज ना करनी पड़े।
ठीक है, इसी तरह जब यहाँ पे नीचे आप बैनर के ऊपर आते हो तो उसके अंदर आप देखें कि आपको यहाँ पे दो डॉट्स मिलते हैं, एक येलो और एक आपके पास यहाँ पर रेड है। इसी तरह अगर मैं यहाँ पर दूसरी चीज़ में आ जाता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास जो है वो एक रेड डॉट मिलता है मैसेज नोटिफिकेशन आइकन के अंदर। अच्छा, इन्हें आप यूज़ किस तरह कर सकते हो? जैसे मैं यहाँ पर शेप टूल को सिलेक्ट करूँगा और इस पर क्लिक करूँगा तो अब यहाँ पर अगर मैं इस पॉइंट के ऊपर या डॉट के ऊपर क्लिक करके जैसे ड्रैग करूँगा तो ड्रैग करने से ये देखें आप इसकी थिकनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हो। कम करोगे तो ये मुख्तलिफ शेप आ जाएगी, शेप वही रहेगी लेकिन इसका थोड़ा सा इम्पैक्ट चेंज हो जाएगा। इसी तरह अगर आप दूसरी शेप में आते हो एरो की, अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो अब आप किसके एरो की टिप को बड़ा कर सकते हो या उसकी बैक साइड से जो उसका एरो का पॉइंट है उसे आप छोटा या बड़ा कर सकते हो। इसी तरह आगे जो मैंने एक और शेप ली थी, इस शेप के अंदर आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, लेकिन ये कि अब आप इसके अंदर काम कर सकते हो अपनी design रिक्वायरमेंट के मुताबिक कि यहाँ पे आपने टेक्स्ट देना है, हेडिंग आ गई, सीरियल नंबर आ गया और डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे टाइप करके इसे यूटिलाइज कर सकते हो। अगर मैं इसे क्लिक करूँ और इस पर फिल करूँ तो आप इसे फिल भी कर सकते हो, मल्टीपल कलर्स दे सकते हो। इसी तरह हमारे पास यहाँ पर आ जाता है एक बैनर। बैनर के अंदर आपको दो पॉइंट मिलते हैं, आप इस पर शेप टूल के साथ क्लिक करो तो आप इसके साथ इसकी लेफ्ट टू राइट मतलब हॉरिजेंटली पोजीशन को चेंज कर सकते हो। अगर आप येलो पे क्लिक करोगे तो आप वर्टिकली मतलब ऊपर से नीचे की तरफ इसकी हाइट को बढ़ा या कम कर सकते हो। ठीक है, वो डिपेंड कर रहा होता है कि आप जब काम कर रहे हो या आप कोई design बना रहे हो तो आपने किस तरह इस चीज़ों को यूज़ करना है। इस पर भी आप कोई भी कलर फिल कर दो। इसी तरह आपके पास ये एक और शेप है मैसेज नोटिफिकेशन की। अगर आप इसके हैंडल पे क्लिक करोगे तो आपका जो हैंडल है, जो आपका पॉपअप एंड नोटिफिकेशन का जहाँ से ये पॉपअप हो रहा होगा, मतलब जहाँ पे आप इसे पॉइंट कर रहे होगे, आप इसके इस पॉइंट को चेंज कर सकते हो। आप ऊपर की तरफ से भी लेके आ सकते हो, नीचे की तरफ से भी लेके आ सकते हो और आप इसे भी कोई कलर फिल कर सकते हो। ठीक है, तो Common Shapes का इतना ही काम है। Common Shapes आपको बनी बनाई प्रीसेट्स मिल जाता है और आप इनको अब यूज़ करके अपने design की स्पीड को मैक्सिमम तौर पे बढ़ा सकते हो। आपको मैन्युअली भी ये चीज़ें डेवलप नहीं करनी पड़ती। और ये वो सिंबल्स होते हैं जो रूटीन के अंदर आपको काफ़ी ज़रूरत पड़ी होती है इन चीज़ों की। तो अगर मैं यहाँ पे आपको एक आधी और ऑप्शन दिखा दूँ तो Common Shapes के अंदर जो मेन आपका बेसिक शेप्स है इसके अंदर ज़्यादा आपको इंटरेस्टिंग चीज़ें मिल जाती हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको एक मैग्नेट मिल जाता है। ठीक है, अब मैग्नेट पे क्लिक करो, आप नीचे यहाँ पे ड्रैग कर लो तो यहाँ पर ये एक आपके पास शेप बन गई। शेप टूल के साथ जैसे आप इसे क्लिक करोगे तो आप इसकी आर्क को कम या ज़्यादा कर सकते हो और या इसे पूरा सर्कल भी कर सकते हो। तो ये मुख्तलिफ शेप्स हैं और मुख्तलिफ शेप्स की मुख्तलिफ प्रॉपर्टीज़ हैं। ये जब आप यूज़ करेंगे तो उसके मुताबिक आपको पता चलेगा। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। आज आपको मैंने Common Shapes का बता दिया कि आप इसे किस तरह यूज़ कर सकते हो और मुझे उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को दबा दें। तो इस उम्मीद के साथ मुलाकात होगी आने वाली क्लास के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।